नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? फिल्मी ताऊ यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, art and craft teacher recruitment case को लेकर आए दिन कुछ ना कुछ नया होता रहता है और इसी कड़ी में एक और जो है सर्कुलर जारी हुआ है, जिसे हमारे सब्सक्राइबर सर्वेंद्र जी ने हमसे साझा किया है। और रोस्टर का मतलब यही है साथियों कि जो जजेस होते हैं ऑन रोल, उनको किस किस केस को सुनना है, ये सब मामला होता है कि उनकी जब ट्रांसफ़र कर दी जाती है एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में, तो उसे कहते हैं कि भाई रोस्टर चेंज हो गया। और इसी कड़ी में जो नया रोस्टर आया है उसको लेकर कई साथियों की क्वेरीज थी और उसी को लेकर ये वीडियो है। बाकी हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं वो पूरा जो नोटिस है हाई कोर्ट ने अपनी वेबसाइट के ऊपर शेयर किया है, आप भी जो है वेबसाइट के ऊपर जाकर उसे देख सकते हैं। बाकी कई साथियों का जो है संशय बना हुआ था कि ये जो मामला है जो रिजर्व रखा गया है, क्या उसके ऊपर ये चीज़ें लागू होंगी, यानी कि रोस्टर का जो बदलाव हुआ है वो अपने इस फैसले के ऊपर, यानी कि जो art and craft teacher recruitment case जो रिजर्व रखा गया है उसके ऊपर क्या ये लागू होगा या नहीं, ये वीडियो उसी को लेकर है और इस रोस्टर में उस केस को लेकर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जी हाँ साथियों, किसी को कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इस रोस्टर चेंज से उस केस पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा और जो जज साहब ऑर्डर करके गए हैं वो देर सवेर आपके सामने आ जाएगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम आपको जो है पूरा ये नोटिस है ये दिखा रहे हैं कि इसमें क्या कहा गया है। बाकी जहाँ तक जिन लाइनों को लेकर संशय बना हुआ था इस नोटिस में, हम उसके ऊपर अगर बात करें तो आप देख रहे हैं कि ये जो केस हैं ये पार्ट हर्ड, यानी कि जो केस अभी सुनने बाकी हैं जिनमें पूरी सुनवाई नहीं हुई है, ये नोटिस उसी के रिगार्डिंग था साथियों, जो एक महीने के भीतर यानी कि जो 11/10/2021 जो ये डेट है इस नोटिस की रिलीज़ करने की, तो उस दौरान यानी कि जो एक महीने के भीतर जो केसेस हैं जिनको सुना नहीं गया है, आगे की तारीख मिली है, उनके लिए ये जो है एप्लीकेबल होगा। लेकिन जो मामले रिजर्व रखे गए हैं उनके ऊपर बहस ऑलरेडी पूरी हो चुकी है, उनके ऊपर इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये नोटिस केवल और केवल उसी के लिए है साथियों जो पार्ट हर्ड मैटर हैं और उसमें जो एक महीने के भीतर जिनकी तारीख है उसमें वही जज उसकी सुनवाई करेंगे। और अगर उसके बाद के जो मैटर हैं यानी कि एक महीने के बाद के जिनमें डेट मिली है, तो उसमें उस समय जो रोस्टर होगा, जो जजेस सिटिंग जज होंगे उस कोर्ट के अंदर, वो उस केस की सुनवाई करेंगे। फ़िलहाल अगर बात की जाए आर्ट एंड क्राफ्ट मामले की, तो साथियों उसमें रिजर्व रखा गया है मामला और इस ऑर्डर का या इस रोस्टर चेंज का उस आदेश के ऊपर कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। जो संधुवालिया जी जिन्होंने इस मामले को रिजर्व रखा है, वही इसका जो ऑर्डर है फाइनल ऑर्डर वही सुनाएंगे और इस रोस्टर चेंज का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो साथियों ये था पूरा मामला इस रोस्टर को लेकर। आपसे फिर मुलाकात होगी। Till then take care, be safe, please to like, subscribe, share and comment Filmi Tau YouTube channel. Have a nice day. जय हिंद।